Hi everyone, welcome to trickyjunction. इस video में बायोलॉजी के टॉप फोर्टी क्वेश्चन लेके आई हूँ, जो आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सब मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? तो विटामिन शब्द प्रतिपादित फंक ने किया है और विटामिन का नामकरण फंक ने किया है, जबकि विटामिन की खोज किया है फ्रेडरिक हॉपकिंस ने 1912 में खोज किए थे, 1912 ईस्वी में खोज किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है? तो विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत गाजर है, कैरेट इंग्लिश होता है, गाजर का इंग्लिश कैरेट होता है। और विटामिन ए का केमिकल नेम है रेटिनॉल। विटामिन ए का केमिकल नेम है रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ भंडारित होता है? तो मानव शरीर में विटामिन ए यकृत में भंडारित होती है। यकृत का इंग्लिश होता है लीवर, लीवर होता है। मानव शरीर में विटामिन ए यकृत में भंडारित नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की, ए की कमी से रतौंधी रोग होती है, नाइट ब्लाइंडनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? तो सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत 42% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और सोयाबीन और मूंगफली प्रोटीन के प्रमुख स्रोत है। सोयाबीन और मूंगफली में बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो चावल में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। और चावल में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन किससे पाते हैं? तो दालों से पाते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। शाकाहारी व्यक्ति को प्रोटीन के लिए डेली दाल का सेवन करना चाहिए। दाल में बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से यौगिक के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? तो सहायक आहार कारक कहा जाता है विटामिन को। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? तो विटामिन को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थायमिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? थायमिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है थायमिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विटामिनों में से कोबाल्ट होता है। कोबाल्ट होता है विटामिन बी ट्वेल्व होता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम होता है साई साइनोकोबालामिन। और विटामिन बी ट्वेल्व के कारण से होता है एनीमिया रोग होता है। विटामिन बी ट्वेल्व के कारण एनीमिया रोग होती है, एनीमिया रोग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क छीकोप का मनुष्य में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन ए की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। और विटामिन ए के कारण से रतौंधी भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइनोकोबालामिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है। पीछे क्वेश्चन में भी डिस्कस किए अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से विटामिन जो कच्चे फलों में पाया जाता है तथा स्किन को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा विटामिन सी होगी। और यह खट्टे फल में पाया जाता है विटामिन सी। और विटामिन सी का खोज किया था होलकट ने। विटामिन सी का खोज होलकट ने किया था। और विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत क्या है? तो सबसे उत्तम स्रोत है आंवला। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। आंवला खट्टे फल में यह विटामिन पाया जाता है, विटामिन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा विटामिन सी के कारण से। विटामिन सी के कारण से मसूड़ों की रक्त आता है और दांत भी हिलने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल, यानी एस्कॉर्बिक एसिड नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है? तो भंडारित शरीर में नहीं होता है, विटामिन डी भंडारित नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो विटामिन ए प्रतिरक्षा प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो जल में घुलनशील विटामिन सी है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? तो विटामिन डी उत्पन्न होता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। विटामिन डी यह विटामिन सूर्य के प्रकाश द्वारा शरीर में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? किसकी प्रचुरता होती है? तो विटामिन डी की प्रचुरता होती है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। मछलियों के यकृत के तेल में विटामिन डी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलेकैल्सिफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी, विटामिन डी का रासायनिक नाम है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरॉल। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो लिंग ग्रंथियों की समान क्रिया के लिए महत्वपूर्ण है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो विटामिन के के, विटामिन के से बनता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। विटामिन के की सहायता से हमारे शरीर में रक्त का थक्का बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अंक गेहूं अंकुर का तेल। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। विटामिन ए का महत्वपूर्ण स्रोत गेहूं अंकुर का तेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
नंबर चालू हुआ।
विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत गेहूं अंकुर का तेल है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक है? तो पालक के पत्तों में सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा आयरन, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, यानी लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गिलास पानी पीने से कितनी कैलोरी मिलती है? तो शून्य कैलोरी मिलती है। एक गिलास पानी पीने से शून्य कैलोरी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती है किस विटामिन की कमी से? तो विटामिन डी की कमी से, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के नेत्रों के स्वास्थ्य संचालन के लिए किस विटामिन का संबंध है? इसका आंसर होगा vitamin A, option number A सही आंसर होगी। विटामिन ए का संबंध है और विटामिन ए का केमिकल नेम है रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सनशाइन कौन सा विटामिन है? तो सनशाइन कौन सा विटामिन है? तो विटामिन डी है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में इन्फेक्शन रोकने के लिए कौन सा विटामिन मदद करता है? तो विटामिन ए मदद करती है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। मानव शरीर में इन्फेक्शन रोकने के लिए विटामिन ए मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन सी निकल जाती है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग होता है? तो अरक्तता होता है, यानी एनीमिया होती है। विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में अरक्तता रोग हो जाती है, एनीमिया रोग हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन चावल, गोल्डन राइस एक प्रचुरतम स्रोत है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा सही आंसर, विटामिन ए। गोल्डन चावल एक विटामिन ए है, विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होती है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन बी टू का अन्य नाम है। विटामिन बी टू का नाम है राइबोफ्लेविन। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। विटामिन बी टू का नाम राइबोफ्लेविन है, जिसका, जिसे रासायनिक नाम भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कठोर परिश्रम करने वाले पुरुष की दैनिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है चार हजार कैलोरी। एक कठोर परिश्रमी पुरुष की दैनिक ऊर्जा होती है चार हजार कैलोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता में से बनता है? तो विटामिन डी बनता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। विटामिन डी हमारे शरीर में बहुत अधिक तीव्रता से बनती है। तो ये आज का बायोलॉजी का चैप्टर था। अगर आप ऐस, ऐसे वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.